इस एपिसोड में आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ छब्बीस जनवरी स्पेशल Tiranga pulao की रेसिपी, वो भी बहुत ही आसान तरीक़ों से, और ये आपको खाने में भी अच्छा लगेगा और देखने में भी बहुत ही यम्मी है, और साथ में है मूली का रायता। तो चलिए बनाते हैं। नमस्कार दर्शकों, GharKazaikaWithKhushbu में आपका स्वागत है।
नमस्कार दर्शकों,
वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो सबसे पहले हम यहाँ पर ग्रीन कलर का प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो हम यहाँ पर एक पैन लेंगे और उसमें ऐड करेंगे रिफाइंड ऑयल, और साथ में ही हम यहाँ पर ऐड कर लेंगे दो HARI MIRCH, और इसी के साथ हम यहाँ पर ऐड कर देंगे हरा पत्ते वाले प्याज को, और इसे एक दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर कुक करेंगे। इसे हमें हाई फ्लेम पर ही कुक करना है। जब तक ये कुक होता है तब तक हम चावल को भी देख लेते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर चावल को भी कुक कर लिया है और चावल को मैंने 80% तक कुक किया है। और मैंने यहाँ पर इंडिया गेट बासमती राइस ली हूँ। ये देखिए इतना 80% है कि ये चिपक भी नहीं रहा मेरे हाथों में। तो इसे साइड में रख देते हैं। और यहाँ हरे पत्ते भी कुक हो गए हैं। साथ में ही हम ऐड कर देंगे मटर को, और इसी के साथ हम यहाँ पर ऐड कर देंगे SALT, और साथ में ऐड कर देंगे pulao मसाले। तो मैंने यहाँ पर एक चम्मच pulao मसाला लिया है और इसे एक दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पर कुक करेंगे। फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर देंगे ताकि मटर अच्छी तरह से कुक हो जाए, और इसे कवर कर कर एक दो मिनट के लिए कुक होने देंगे। एक दो मिनट हो चुका है। देखिए मटर भी अच्छी तरह से कुक हो गया है और पानी में उबाल भी आ गया है। तो साथ में ही हम यहाँ पर ऐड कर देंगे पेस्ट, और ये पेस्ट बना हुआ है धनिया के पत्ते, LAHSUN आदि और HARI MIRCH के साथ। मैंने इसे मिक्सर ग्राइंडर में पीस लिया है और इसे पूरा कप को मैं ऐड कर दूंगी इस मिक्सर में, और इसे एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे। एक दो मिनट कुक होने के बाद हम यहाँ पर ऐड कर देंगे चावल को और इसे मिक्स कर लेंगे हाई फ्लेम पर। याद रखिएगा आप हमेशा फ्लेम को हाई ही रखिएगा, इससे चावल चिपकेगा नहीं। तो अब ये मिक्स हो गया है। अब हम इसे साइड में रख देते हैं। अब हम दूसरा प्रिपरेशन बना लेते हैं। तो ऑरेंज कलर के लिए तो मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है, उसमें ऐड कर दूंगी रिफाइंड ऑयल और साथ में ऐड कर देंगे लाल मिर्च, और इसी के साथ ऐड कर देंगे लाल प्याज को भी, और इसे हम फ्राई होने देंगे एक दो मिनट के लिए। तो देखिए प्याज फ्राई हो चुका है। अब यहाँ पे ऐड कर देंगे लाल गाजर और इसे भी एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे। अगर आपके शहर में ऑरेंज कलर का गाजर मिल रहा हो तो आप उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर हम यहाँ पर ऐड कर देंगे टमाटो को और इसे हम गलने तक कुक करेंगे। ये जल्दी गल जाए तो हम यहाँ पर ऐड कर देंगे SALT को भी और ये पानी छोड़ेगा तो ये जल्दी भी गल जाएगा। जब टमाटर अच्छी तरह से गल जाए तब यहाँ यहाँ पर हम ऐड करेंगे टोमेटो केचप और साथ में ऐड करेंगे ग्रीन चिल्ली और इसे भी एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे। फिर हम यहाँ पर ऐड कर देंगे पुलाव मसाला और इसे भी हम एक दो मिनट के लिए कुक करेंगे। साथ में ही हम यहाँ पर ऐड कर देंगे चावल को और हाई फ्लेम पर इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए, ये भी तैयार हो चुका है। अब हम इसे साइड में रख देते हैं। तीनों प्रिपरेशन तैयार है। अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो हम यहाँ पर एक प्लेट लेंगे और यहाँ पर ऐड कर देंगे सबसे पहले ग्रीन कलर वाला चावल और इसे चारों तरफ फैला लेंगे। फिर हम ऐड कर देंगे वाइट कलर वाला चावल और इसे प्लेट में फैलाकर इसे पलट लेंगे। और फिर हम यहाँ पर ऐड कर देंगे ऑरेंज कलर का, तो इसे भी हम उसी तरह से इसके ऊपर रख देंगे। थोड़ा संभल कर करिएगा ताकि ये फैले ना। और हम इसे थोड़ी कलाकारी कर लेंगे ग्रीन चिली के साथ। तो यहाँ पे तिरंगा सैलेड भी आ गया। मुझे यकीन है कि आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी तो एक लाइक तो बनता है और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर ज़रूर जाइएगा। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए। Thank you, take care and नमस्कार।